दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करने जा रहे हैं Jain Kaju Wala के बारे में, जो कि इंडिया के सबसे बड़े काजू के मैन्युफैक्चरर हैं और सबसे ज्यादा रॉ काजू ये इंडिया में इंपोर्ट किया करते हैं। आज की डेट में Jain Kaju Wala भारत के 30 से ज्यादा शहरों में ये काजू और ड्राई फ्रूट सप्लाई किया कर रहे हैं और दुनिया के 9 से ज्यादा कंट्रीज में इनके काजू एक्सपोर्ट हुआ करते हैं। इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि कैसे आप ऑनेस्टी और एक अपनी अच्छी क्वालिटी के दम पे आप अपने प्रोडक्ट को बहुत तेजी से स्केल कर सकते हैं। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं और डिटेल में बिजनेस की लर्निंग समझने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, Jain Kaju Wala आज भारत में इतने बड़े काजू के मैन्युफैक्चरर हैं, लेकिन इसकी शुरुआत एक बड़ी प्रॉब्लम को देख के हुई थी। तो आइए हम शुरू से शुरू करते हैं। तो ये बात है दिनेश कुमार जैन जी की, जिनका फूड ग्रेड कंटेनर बनाने का बिजनेस था। इसका मतलब है कि जो मिठाई के डिब्बे हुआ करते हैं वो ये बनाते थे और पूरे इंडिया के सिटीज में ये भेजा करते थे, जितने भी मिठाइयों की दुकानें होती थी। तो एक बार इनको 4000 मिठाई के डिब्बों के ऑर्डर आए और वो डिब्बे थे काजू कतली के। तो जो शॉप ने इनको ऑर्डर दिया था उनके पास समय पे काजू की सप्लाई नहीं हो पाई, जिस वजह से वो काजू कतली नहीं बना पाए और ये पूरा ऑर्डर समय के पहले ही कैंसिल हो गया। इसी तरह एक और इंसिडेंट होता है, ये KISHANGARH से बिलोंग करते हैं और ये अपने एक कस्टमर के पास जयपुर में बैठे हुए थे। तो वहां इनके एक कस्टमर ने बताया कि एक बीच के डीलर ने काजू के ऑर्डर्स लिए थे, वो एडवांस भी लेके गया था और वो कहा था कि वो साउथ से काजू इंपोर्ट करके ले आके इनको देगा, लेकिन इनको ऑर्डर नहीं मिला और उसने फोन भी बंद कर दिया। ऐसे इन्होंने बहुत सारे केसेस सुने कि जो भारत में सबसे जो प्रमुख मिठाइयों में से काजू कतली होती है और काजू कतली के लिए काजू सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट होता है और वो भी बहुत ही अच्छे प्राइस में लोगों को चाहिए होता है और उसकी बेटर क्वालिटी होनी चाहिए, तभी लोग अच्छी मिठाइयां बना पाएंगे। लेकिन इसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी क्योंकि लोग ईमानदारी से काजू की सप्लाई करते नहीं थे भारत में, और ये दिनेश कुमार जैन जी ने अपने बहुत सारे कस्टमरों से सुन रखा था। तो अपने बहुत सारे कस्टमर से ये प्रॉब्लम सुनने के बाद दिनेश कुमार जैन जी ने सोचा कि ये बहुत बड़ा मार्केट है और लोगों को अच्छी क्वालिटी की काजू एक सही प्राइस पे मिलना बहुत जरूरी है, और अगर इस बिजनेस में किसी ने ये चीजें प्रोवाइड करी तो इसका एक बहुत बड़ा मार्केट बनाया जा सकता है भारत में। तो इसमें काफी रिसर्च के बाद इनको समझ में आता है कि इंडिया में साउथ से काजू पूरे इंडिया में सप्लाई किया जाता है और इसके बाद ये बहुत खुश हो जाते हैं क्योंकि दिनेश कुमार जैन जी ने अपनी एमबीए भी चेन्नई से करी थी, तो वहां के तमिल लैंग्वेज से बहुत ही ज्यादा हैबिचुअल थे और वहां के बहुत सारे लोगों को भी ये जानते थे। इसके बाद दिनेश जी चेन्नई वापस जाते हैं और अपने पुराने दोस्तों से मिलते हैं। इत्तेफाक से उसी में इनके एक दोस्त के फादर का यही बिजनेस रहता है, तो इनको अब यहाँ पे एक सप्लायर भी मिल चुका था। और अगर हम दिनेश कुमार जैन जी के बैकग्राउंड के बारे में बात करें तो इनकी फैमिली काफी ज्यादा रेप्यूटेड थी KISHANGARH RAJASTHAN में और इनका नाम बहुत ज्यादा पॉपुलर था क्योंकि एक इन्होंने ट्रस्ट फैक्टर बिल्ड किया था। ये मिठाइयों के डिब्बे बनाया करते थे और उनके बहुत ही अच्छे लॉयल कस्टमर्स थे।
तो इन्होंने अपने एक कस्टमर से ऑर्डर लिया चेन्नई से ही और उनके पास वो फिनिश जो काजू का सप्लाई था वो पहुंचवा दिया। काजू की सप्लाई के बाद जब इन्होंने अपने कस्टमर से फीडबैक लिया तो उसने बताया कि काजू कतली बहुत अच्छी बनी, क्योंकि काजू का जो क्वालिटी था वो काफी बेहतर था और काफी अच्छे रेट पे इन्होंने उनको दिया भी था। तो यहाँ पे उन्होंने कुछ अपने रूल्स बनाए बिजनेस के कि इनको नुकसान हो जाए लेकिन अपने कस्टमर को अब ये कभी नुकसान नहीं होने देंगे और कभी भी ये काजू का एडवांस नहीं लेंगे। जब कस्टमर के पास माल पहुंचेगा तो वो तुरंत उनको कैश में पेमेंट करेगा। इन्होंने अब अपने बिजनेस की शुरुआत की Jain Kaju Wala नाम से। ये 21 जुलाई 1999 को इनका बिजनेस शुरू होता है। इन्होंने ट्रस्ट और क्वालिटी पे इतना अच्छा काम किया कि इन्होंने 6 महीने में ही 1 करोड़ का ऑर्डर सप्लाई कर दिया था। और अब आ चुका था दिवाली, और दिवाली पे इनको एक बड़ा ऑर्डर आया, करीब 3 करोड़ रुपए का इनको काजू के सप्लाई का ऑर्डर आया। लेकिन सप्लायर की इतनी स्ट्रेंथ नहीं थी कि 3 करोड़ का काजू इनको वहां से मिल सके, और उससे क्या है कि क्वालिटी भी कॉम्प्रोमाइज होती और प्राइस भी काफी ज्यादा हो जाता। तो अब इनके सामने एक बड़ी समस्या थी कि इतना ज्यादा काजू हम कैसे पहुंचाएं अपने कस्टमर्स तक। दिनेश कुमार जैन जी यहाँ पे और रिसर्च करते हैं और वो देखते हैं कि भारत में काजू कहां से इंपोर्ट होता है। तो इन्हें पता चलता है कि साउथ अफ्रीका में एक जगह है बेनिन, जहां पे काफी अच्छा काजू होता है और वहीं से इंडिया में इंपोर्ट होता है। लेकिन अगर अब इन्हें काजू इंपोर्ट करना था तो उसके लिए बहुत सारे पैसे लगने वाले थे, जो कि इनके पास इतने पैसे थे नहीं। तो इन्होंने अपनी फैमिली में बात किया, अपने भाई से बात किया जो कि डॉक्टर थे। काफी काम करने के बाद इन्होंने वो सब कुछ अरेंज कर लिया और अब इन्होंने इंपोर्ट करना चालू किया काजू बेनिन से। अब यहाँ पे इन्होंने कच्चा काजू भारत में इंपोर्ट किया और इसके बाद तमिलनाडु में अपना इन्होंने प्रोसेसिंग करना चालू किया और साथ ही अपना दूसरा ऑफिस पनरुत्ती में बनाया, जो कि चेन्नई के पास ही एक जगह है। काजू जब प्रोसेस होके आता तो इसकी ये पूरी पैकेजिंग किया करते थे अपने ऑफिस में ही और उसके बाद इसे सप्लाई किया करते थे। हाँ, इन्होंने कंटेनर्स पे भी काफी अच्छा ध्यान दिया कि जिस कंटेनर में काजू जा रहा है वो बिल्कुल सेफली कस्टमर तक पहुंचे। और इसके बाद इन्होंने टेक्नोलॉजी पे बहुत ज्यादा इन्वेस्ट किया। यहाँ पे इन्होंने काजू में काम आने वाले कलर सॉर्टिंग मशीन भी परचेस किया, जिससे कि व्हाइट कलर के काजू बहुत आसानी से निकाल पाए। और इसके साथ ही इन्होंने नैनो पिक्स मशीन भी ले ली, जिससे कि अलग-अलग काजू के साइज और क्वालिटी में काजू को बनाया जा सके। और धीरे-धीरे Jain Kaju Wala को पूरे भारत में जाना जाने लगा और अब इनको समय था कि थोड़ा सा और आगे भारत में स्केल करने का। इन्होंने एमबीए में कुछ लेसन सीखे थे कि जो फ्यूचर होने वाला है वो पूरी तरह से डिजिटल होने वाला है। तो इन्होंने अपने आप को अब डिजिटल प्लेटफॉर्म पे शिफ्ट करना चालू किया और सबसे पहले इन्होंने अपने आप को Amazon, Flipkart, Snapdeal, India Mart, Just Dial, Trade India, इन सभी प्लेटफॉर्म पे इन्होंने अपने आप को रजिस्टर किया और इन्होंने रेट बहुत ही कम रखा और रीजनेबल रखा और क्वालिटी से कोई कंप्रोमाइज नहीं, जिस वजह से इनकी सेल बहुत तेजी से ऑनलाइन आने लगी। और काजू की क्वालिटी ज्यादा मेंटेन करने के लिए उन्होंने नाइट्रोजन फिलिंग मशीन भी लिया, जिससे कि जब कस्टमर के पास काजू पहुंचे तो वो बिल्कुल फ्रेश फॉर्म में हो।
और धीरे धीरे काजू की क्वालिटी इतनी अच्छी थी इनकी कि इनको बाहर से भी इंडिया के ऑर्डर आने लगे और धीरे धीरे Jain Kaju Wala ग्लोबली भी ग्रो करने लगा। इन्होंने अपने कस्टमर का बहुत खास ख्याल रखा और इनके जो 10 केजी के बड़े कंटेनर्स होते हैं उसमें भी इन्होंने नाइट्रोजन फिलिंग करना चालू किया, जिससे कि फ्रेश काजू पहुंचे। और ये भारत की इकलौती कंपनी है जो कि बड़े कंटेनर्स में भी नाइट्रोजन फिलिंग करती है। आमतौर पे आप 200-250 ग्राम के पैकेट्स में ही नाइट्रोजन फिलिंग देखेंगे, लेकिन इनका क्या काम था कि कस्टमर को बिल्कुल सेटिस्फैक्शन देना है और अच्छी क्वालिटी देनी है। इनके करीब 16,000 से ज्यादा रिटेल और होलसेल कस्टमर हो गए और साथ में इन्होंने टीम बिल्डिंग पे भी बहुत ध्यान दिया।
इन्होंने अवधेश माथुर जी को भी अपने साथ जोड़ा, जो कि आज के डेट में इनके कंट्री हेड भी हैं।
इन्होंने जयपुर में 2018 में अपना ऑफिस शुरू किया और उसके बाद ये इन्होंने दिल्ली में भी अपना ब्रांच ओपन कर दिया। इसके साथ ही इन्होंने प्रदीप जैन जी को भी अपनी टीम में ज्वाइन किया, जो कि सेल्स मैनेजर की तरह काम करना शुरू किए और कंपनी के सेल्स ज्यादा से ज्यादा बढ़ाई जा सके। और देखते ही देखते कंपनी भारत के 30 से ज्यादा शहरों में और विदेश के 4 से ज्यादा कंट्रीज में अपने डीलर नेटवर्क के थ्रू सप्लाई करना शुरू कर चुकी थी। अभी कंपनी की इमेज और गुडविल इतनी ज्यादा बढ़ गई कि कस्टमर सारे तरह के ड्राई फ्रूट्स की इनसे डिमांड करने लगे, जैसे कि बादाम, पिस्ता, अखरोट, अंजीर, किशमिश, इन सब चीजों की डिमांड पूरे इंडिया से इनके पास आने लगी। कंपनी का अगर हम फुल फ्लैश आउटलेट की बात करें तो उन्होंने चेन्नई और KISHANGARH में अपना कंप्लीट आउटलेट खोला हुआ है, जहां पे आप फैक्ट्री रेट पे सामान लेके जा सकते हैं। अगर हम आज की डेट में बात करें तो पूरे भारत में फ्री डोर डिलीवरी भी दिया करते हैं। और साथ ही मैं बता दूं दोस्तों, Jain Kaju Wala आने वाले टाइम में शेयर मार्केट में भी रजिस्टर होने वाले हैं। ये सबसे पहले ऐसे काजू की भारतीय कंपनी होगी जो कि शेयर मार्केट में भी लिस्टेड होगी। दोस्तों, साल 1999 से 2022 तक इतना तेजी से ग्रो करना कोई आम बात नहीं है। इसके पीछे है कंपनी का कल्चर। इनका बहुत सिंपल कल्चर है कि हम खुद को नुकसान झेल लेंगे लेकिन कस्टमर को नुकसान नहीं होना चाहिए, कस्टमर के सामने हमारा गुडविल नहीं खराब होना चाहिए। इन सब चीजों को इन्होंने बहुत ही बखूबी ध्यान रखा और इनके जो पूरी टीम है उन सब के सोच में इन्होंने ये चीज लेके आए। आज की डेट में इनके 11 से ज्यादा कंट्रीज में ड्राई फ्रूट सप्लाई हुआ करते हैं और अब आने वाले टाइम में ये अपना डिस्ट्रीब्यूटरशिप पूरे डिस्ट्रिक्ट वाइज डिस्ट्रिक्ट देना शुरू कर रहे हैं। और कोई भी अगर चाहता है कि वो बिजनेस करे अपने घर बैठे ही, तो वो भी इनसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकता है, क्योंकि ये कई सारे बिजनेस की अपॉर्चुनिटीज लोगों के लिए अवेलेबल करा रहे हैं। दोस्तों, जो ड्राई फ्रूट्स का बिजनेस है, जितनी मेरी लर्निंग है कि इस बिजनेस में ट्रस्ट फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सही क्वालिटी का ड्राई फ्रूट बहुत कम जगह आपको देखने को मिलेगा। तो ये कुछ चीजों को इन्होंने पढ़ा और उस पर इंप्लीमेंट किया, तो यहाँ पे आपको एक बड़ी बिजनेस की लर्निंग मिल सकती है। आप ये चीज सीखिए कि अगर आपके पास ऑनेस्टी है और आपके सामान में अगर क्वालिटी है तो आप 10-20 साल में बहुत तेजी से भारत में ग्रो कर सकते हैं। और आज डेट में तो डिजिटल है पूरी दुनिया, तो आपको ग्रो करना बहुत ज्यादा ईजी हो जाएगा। तो अगर आप इनको कांटेक्ट करना चाहते हैं तो इनका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने नंबर दे दिया है, आप इनको डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन भी प्रेस करिएगा।